हेलो स्टूडेंट्स, मैं वीरेंद्र भदौरिया और आप देख रहे हैं मेरा YouTube channel creating mathematicians. Students, आज हम hyperbola की इस तरह की इक्वेशन जो आपकी स्क्रीन पर दिख रही है, दिए जाने पर उनकी eccentricity, centre, vertex, focus, directrix, major axis and minor axis की इक्वेशंस आदि कैसे निकालेंगे, इनकी शॉर्ट ट्रिक्स मैं आपको बताऊंगा, जिससे आप ये सारी क्वांटिटीज कुछ ही सेकंड्स में निकाल सकेंगे। स्टूडेंट्स, अभी तक आप ये questions transformation of axis and origin के लेंदी मेथड से करते थे, जिसमें आपको 8 से 10 मिनट लगते थे, लेकिन इस शॉर्ट ट्रिक से आप ये सारी क्वांटिटीज एक मिनट के अंदर ही निकाल लेंगे। लेकिन स्टूडेंट्स, मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि ये वीडियो आप पूरा देखें, इसमें आपको इन सारी क्वांटिटीज की शॉर्ट ट्रिक मिलेगी। तो आइए शुरू करते हैं आज का लेक्चर। स्टूडेंट्स, ये सारी क्वांटिटीज निकालने से पहले आप सबसे पहले ये रिकॉग्नाइज करिए कि ये कौन सा hyperbola है, ये ट्रांसवर्स hyperbola है कि कॉन्जुगेट hyperbola है। तो इसके लिए आप यहाँ पर ये जो भी आपको इक्वेशन पूरी दी गई है, इसमें ये जो कांस्टेंट टर्म है उसको आप देखेंगे कि ये पॉजिटिव है कि निगेटिव है। जैसे यहाँ पर देखिए, ये कांस्टेंट जो है वो माइनस वन सिक्सटी फोर है, तो अगर ये माइनस का है कांस्टेंट तो ये जो आपके सामने hyperbola बना है ये ट्रांसवर्स hyperbola होगा, और अगर यही कांस्टेंट जो है वो पॉजिटिव है तो वो कॉन्जुगेट hyperbola होगा, जो इस तरीके का होता है ये वर्टिकल। तो अब सबसे पहले हमने यहाँ पे ये रिकॉग्नाइज कर लिया कि ये जो हमको hyperbola दिया गया है ये ट्रांसवर्स hyperbola है। तो अब हम इस hyperbola की सारी यहाँ पे क्वांटिटीज यूज करेंगे। तो देखिए, सबसे पहले तो हम यहाँ पर ए स्क्वायर और बी स्क्वायर निकाल लेते हैं। तो ए स्क्वायर और बी स्क्वायर निकालने के लिए देखिए यहाँ पर जो इक्वेशन में वाई स्क्वायर का कॉफिशिएंट है वो हम लेंगे ए स्क्वायर, और जो एक्स स्क्वायर का कॉफिशिएंट है वो हम लेंगे बी स्क्वायर। तो देखिए वाई स्क्वायर का कॉफिशिएंट यहाँ पे माइनस नाइन है, इस माइनस साइन को हम निगलेक्ट कर देंगे, पॉजिटिव जो भी नंबर होगा वो हम लेंगे। तो A square equal to nine हो गया और B square equal to sixteen हो गया। इससे हमको ए और बी की वैल्यू प्राप्त हो जाएगी। अब हम यहाँ पर निकालेंगे eccentricity. तो eccentricity ई, इसके लिए फार्मूला है यहाँ पे root one plus B square upon A square. इसमें हम वैल्यू रख देंगे, वन प्लस बी स्क्वायर जो है वो सिक्सटीन है अपॉन ए स्क्वायर नाइन है, तो ये फाइव बाई थ्री आ जाएगा। तो इतनी वर्किंग तो आप जनरल मेथड में भी करते ही हैं। अब शॉर्ट ट्रिक का काम यहाँ से शुरू होता है। तो देखिए, सबसे पहले हम centre निकालते हैं। तो centre के लिए हमें करना क्या है कि ये जो भी हमको इक्वेशन दी गई है इसको हम एक बार x के रिस्पेक्ट में डिफरेंशिएट करेंगे y को कांस्टेंट मानते हुए, ऐसे ही एक बार y के रिस्पेक्ट में हम इसको डिफरेंशिएट करेंगे x को कांस्टेंट मानते हुए। तो देखिए हम यहाँ पे इस इक्वेशन को हम पहले with respect to x differentiate करते हैं। तो जब हम इसको डिफरेंशिएट करेंगे तो देखिए ये thirty two x plus thirty two equal to zero आ जाएगा। इससे हमको x equal to minus one मिल जाएगा। अब हम यहाँ पे इसी इक्वेशन को with respect to y differentiate करेंगे। अब हम यहाँ पे x को कांस्टेंट मानेंगे तो देखिए ये सिक्सटीन एक्स स्क्वायर का जो है वो जीरो हो जाएगा, माइनस नाइन वाई स्क्वायर का जो है वो माइनस का एटीन वाई हो जाएगा, थर्टी टू एक्स ये कांस्टेंट है इसका जीरो हो जाएगा, थर्टी सिक्स वाई इसमें थर्टी सिक्स रखा रहेगा और वाई का जो है वो वन हो जाएगा और वन सिक्सटी फोर कांस्टेंट है इसका जीरो हो जाएगा। तो इस तरीके से हमको एक और इक्वेशन प्राप्त हो गई, इससे y की वैल्यू जो है वो टू आ जाएगी। अब ये जो एक्स वाई की वैल्यू आई है इसी से हम एक पॉइंट बना देंगे माइनस वन कॉमा टू, यही हमारा जो है वो centre हो जाएगा। अब हम आते हैं vertex और focus पे। तो इसके लिए जरा देखिए, ये हमारा जो भी hyperbola हमको दिया गया है ये स्टैंडर्ड hyperbola है जिसका कि centre जो है वो जीरो जीरो होता है। देखिए इसका centre जो है वो जीरो जीरो है। vertex देखिए यहाँ पर इसके जो ट्रांसवर्स एक्सिस के एंड पॉइंट होते हैं ये vertex है plus minus a comma zero और focus जो है वो इसका plus minus a comma zero है। तो अब यहां पर गौर करने वाली बात है कि देखिए तीनों का जो ऑर्डिनेट है वो सेम है। तो अब यहां पर भी जो हम vertex और focus लिखेंगे उनके भी यहाँ पर ऑर्डिनेट सेम हो जाएंगे। तो देखिए यहाँ पर इसका ऑर्डिनेट जो है वो टू आया है तो vertex का भी ऑर्डिनेट टू होगा और focus का भी ऑर्डिनेट जो है वो टू होगा। आप इसी कॉन्सेप्ट पे चलिए, देखिए centre, vertex और focus तीनों का जो ऑर्डिनेट है वो सेम है। तो यहाँ पे जो centre का ऑर्डिनेट आया वही हमने focus और vertex का ऑर्डिनेट लिख दिया। अब हम आते हैं इनके एब्सिसा पे कि ये क्या होंगे। तो इसके लिए देखिए यहाँ पर ये जीरो था इसका और इसमें जीरो में ही इसी में ये प्लस माइनस ए कर दिया तो vertex का आ गया और इसी में ये प्लस माइनस ए ही कर दिया। जैसे जीरो में अगर हम प्लस माइनस ए ही ऐड करेंगे तो ये प्लस माइनस ए ही रहेगा। तो कुल मिला के अब vertex अगर हमें लिखना है इस वाले hyperbola का तो इसके लिए जो इस centre का जो एब्सिसा है इसी में हम प्लस माइनस ए कर देंगे और focus लिखने के लिए जो इसका एब्सिसा है centre का इसमें हम प्लस माइनस ए ही कर देंगे। ये कॉन्सेप्ट जो है वो सेम हम यहाँ पर जैसे इलिप्स में वर्किंग होती है वही हमने यूज किया है। स्टूडेंट्स इससे पहले मैंने इलिप्स की शॉर्ट ट्रिक का वीडियो बनाया है, अगर आपने वो नहीं देखा है तो उसे देखिए। इलिप्स और hyperbola की वर्किंग काफी कुछ सेम होती है, बस थोड़ा बहुत अंतर है जो आप यहाँ पे इस दस बारह मिनट का वीडियो है देखिएगा, आपको सारी क्लियर हो जाएंगी।
तो देखिए यहाँ पर अब हम वैल्यू रख देते हैं minus one plus minus A की वैल्यू देखिए यहाँ पर थ्री है कॉमा टू, तो इससे हमको यहाँ पे दो पॉइंट मिल गए, ये टू कॉमा टू और माइनस फोर कॉमा टू। तो इस तरीके से ये हमको दो vertex प्राप्त हो गए। अब यहाँ पर हम सेम ऐसे ही रख देते हैं, minus one plus minus A E, A की वैल्यू जो है वो देखिए यहाँ पर थ्री है और ई की वैल्यू फाइव बाई थ्री है और कॉमा टू ये रखा रहेगा, थ्री थ्री कैंसिल हो जाएगा। अब एक बार हम ये माइनस वन प्लस फाइव लेंगे, एक बार माइनस वन माइनस फाइव लेंगे, तो इस तरीके से हमको ये फोर कॉमा टू और माइनस सिक्स कॉमा टू ये दो जो है वो focus प्राप्त हो जाएंगे। अब स्टूडेंट्स हम आते हैं ट्रांसवर्स एक्सिस और कॉन्जुगेट एक्सिस की इक्वेशंस पर। तो देखिए यहाँ पे ये इतना यहाँ से यहाँ तक ये ए ए डैश ये ट्रांसवर्स एक्सिस होता है और यहाँ ये बी बी डैश ले लेते हैं इसको हम, ये जो है वो हमारा कॉन्जुगेट एक्सिस होता है। तो अब ये जो इन दोनों एक्सेस की इक्वेशन है वो ये जो हमने centre की वर्किंग में ये x equal to minus one और y इक्वल टू टू निकाला है, यही जो है वो ट्रांसवर्स और कॉन्जुगेट एक्सेस की इक्वेशंस होंगी। लेकिन इसमें से कौन सी ट्रांसवर्स एक्सेस की होगी और कौन सी कॉन्जुगेट एक्सेस की होगी, इसके लिए आप समझिएगा ये जो हमारा स्टैंडर्ड hyperbola है, आप इतनी बात समझ रहे होंगे कि ये जो फिगर बना है ये जीरो जीरो centre वाला स्टैंडर्ड hyperbola है, जबकि ये जो हमको hyperbola दिया गया है ये स्टैंडर्ड hyperbola नहीं है, ये इसी के पैरेलल इस तरीके का कुछ hyperbola है। तो अब हमें यहाँ पर इसका ट्रांसवर्स एक्सिस और कॉन्जुगेट एक्सिस चाहिए, तो वो इस वाले ही hyperbola के ट्रांसवर्स एक्सिस और कॉन्जुगेट एक्सिस के पैरेलल होता है। तो देखिए यहाँ पर इसका जो ट्रांसवर्स एक्सिस है वो ये एक्स एक्सिस है, जिसकी की इक्वेशन देखिए ये मैंने दिखाई है कि y इक्वल टू जीरो है। तो इसका ट्रांसवर्स एक्सिस जो है वो एक्स एक्सिस के पैरेलल होगा, तो ये y इक्वल टू जीरो मतलब कि एक्स एक्सिस के पैरेलल लाइन, तो ये जो y इक्वल टू जीरो के पैरेलल जो होगी वो y इक्वल टू के कुछ फॉर्म में होगी। तो यहाँ पर जो भी दो इक्वेशन प्राप्त हुई हैं इसमें y इक्वल टू समथिंग कुछ भी जो नंबर प्राप्त हुआ है वो जो है वो ट्रांसवर्स एक्सेस की इक्वेशन हो जाएगी। तो ट्रांसवर्स एक्सेस की इक्वेशन ये हमारी यहाँ पे हो जाएगी y इक्वल टू टू, आप समझ गए होंगे y इक्वल टू जीरो यानी कि x axis के पैरेलल लाइन। अब ऐसे ही यहाँ पर जो दूसरी इक्वेशन प्राप्त हुई है तो वो जो है वो कॉन्जुगेट एक्सेस की इक्वेशन हो जाएगी, तो ये x equal to minus one आ जाएगा। तो यहाँ पर centre की वर्किंग में जो दो हमको x और y की वैल्यू मिली है उन्हीं से हमको ट्रांसवर्स एक्सेस और कॉन्जुगेट एक्सेस की इक्वेशन प्राप्त हो जाएगी। अब स्टूडेंट्स हम आते हैं Directrix की इक्वेशन पे। तो Directrix की इक्वेशन के लिए देखिए हम क्या करेंगे कि Directrix देखिए ये जो है x equal to A by E, ये होती है हमारे इस स्टैंडर्ड hyperbola की, जो कि इस कॉन्जुगेट एक्सेस जिसकी की इक्वेशन ये x इक्वल टू जीरो है इसके पैरेलल है।
तो ऐसे ही यहाँ पर भी वही होगा कि इसके पैरेलल होगी कॉन्जुगेट एक्स एक्स के, तो x इक्वल टू जीरो है और यहाँ पे x equal to a by e, तो जीरो में ये a by e add हो गया, यानी कि यहाँ पे जो भी नंबर था उसमें a by e add हो गया। तो यहाँ पर देखिए इसकी Directrix की इक्वेशन में क्या होगा, x is equal to minus one, ये हमारा जो भी है इसमें plus minus a by e हम कर देंगे। ये आप इस कॉन्सेप्ट से समझ गए होंगे, x equal to zero, x equal to a by e, zero में a by e add हो गया, तो यहाँ पे x equal to minus one है, तो माइनस वन में x equal a minus a by e जो है वो ऐड और सब्ट्रैक्ट हो गया। तो x is equal to minus one plus minus a by e, a की वैल्यू देखिए यहाँ पर थ्री है अपॉन ई की वैल्यू फाइव बाई थ्री है, तो ये फाइव थ्री ऊपर पहुंच जाएगा, तो ये नाइन बाई फाइव आ जाएगा। इसको आप एक बार प्लस एक बार माइनस लेके सॉल्व कर लेंगे, तो ये इक्वेशन मैं सीधे लिख देता हूं अब, ये five x equal to four आ जाएगी और एक आएगी five x equal to minus का फोर्टीन। तो इस तरीके से यहाँ पे सारी क्वांटिटीज कवर हो गई। बाकी देखिए मैंने इनकी लेंथ नहीं बताई है, जैसे कि ट्रांसवर्स एक्सिस इसकी लेंथ टू ए होती है, तो ये बहुत इजीली आप निकाल लेंगे, इसमें शॉर्ट ट्रिक की कोई वर्किंग ही नहीं है। ऐसे यहाँ पे कॉन्जुगेट एक्सिस की लेंथ टू बी होती है, latus rectum की length two b square by a होती है, तो ये तो सीधे यहाँ पे इनकी वैल्यू आप इन फार्मूलों से निकाल लेंगे। देखिए ये centre, vertex, focus, Directrix और एक्सेस की इक्वेशंस, इन्हीं में शॉर्ट ट्रिक यहाँ पे अप्लाई करनी है, इन्हीं में जरूरत होती है। अब स्टूडेंट्स हम देखते हैं एक सेकंड टाइप के hyperbola का एग्जाम्पल। तो यहाँ पर देखिए एक इक्वेशन दी गई है, तो सबसे पहले यहाँ पे स्टार्टिंग हम इस बात से करेंगे कि हम ये रिकॉग्नाइज करें कि ये कौन सा hyperbola है। तो उसके लिए मैंने आपको बताया था कि ये जो कांस्टेंट का साइन है यहाँ पर हम इससे रिकॉग्नाइज करेंगे। देखिए यहाँ पे इसका साइन जो है वो प्लस में है, तो हम इससे रिकॉग्नाइज करेंगे कि ये hyperbola जो है वो इस टाइप का hyperbola, सेकंड टाइप का वर्टिकल hyperbola होगा, और अगर यहाँ पे माइनस है तो ये फर्स्ट टाइप का, जैसा पिछले एग्जाम्पल में था। तो इसमें यहाँ पर एक बात और आपको ध्यान देनी है कि एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट पॉजिटिव और वाई स्क्वायर का निगेटिव होना चाहिए, तब हम यहाँ पे कांस्टेंट के साइन से ये तय करेंगे कि कौन सा hyperbola है। अब हम आते हैं ए स्क्वायर और बी स्क्वायर की वैल्यू। देखिए वाई स्क्वायर का कोफिशिएंट माइनस साइन हटा देंगे सिक्सटीन, ये ए स्क्वायर हो जाएगा, और एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट ये नाइन हो जाएगा, और इससे ए और बी की वैल्यू आ जाएगी। तो ये जो पहले hyperbola में था वही काम हुआ। अब e equal to root one plus इसमें a square upon b square हो जाएगा, जैसे इस पहले वाले में root one plus b square upon a square था, तो ए स्क्वायर बी स्क्वायर की वैल्यू रख देंगे तो ये हमको ई की वैल्यू प्राप्त हो जाएगी। अब हम आते हैं centre, जो वर्किंग हमने इसमें की थी डिफरेंशिएट करके एक्स वाई की वैल्यू निकाल के ये पॉइंट आ जाएगा, सेम हंड्रेड परसेंट वर्किंग वही होगी यहाँ पर भी। अब लेकिन vertex focus और आगे की चेंजिंग जो भी होनी है उनको आप ढंग से समझिएगा। तो देखिए अब यहाँ पे गौर करने वाली बात क्या है कि देखिए इसका centre जीरो जीरो है और इसके vertex zero B zero minus B होते हैं, ये मैंने लिख दिए हैं, और focus जीरो बी और इधर जीरो माइनस बी होती है। तो इसमें गौर करने वाली बात क्या है कि एब्सिसा सेम है, जबकि इस वाले में पहले एग्जाम्पल में ऑर्डिनेट सेम था। तो जो यहाँ पर इस centre का जो एब्सिसा है वही vertex और focus का एब्सिसा होगा, इस बात से आप ये रिजल्ट निकाल लेंगे। तो देखिए इसका एब्सिसा टू है तो इसका भी टू हो गया, vertex का भी और focus का भी टू हो गया। अब ऑर्डिनेट पे आते हैं, तो ऑर्डिनेट देखिए इसका जो है वो जीरो है, इसमें प्लस माइनस बी हो गया और इसमें प्लस माइनस बी हो गया, जीरो में ही प्लस माइनस बी कर दिया गया और जीरो में ही प्लस माइनस बी ऐड कर दिया गया। तो जो इसका ऑर्डिनेट है थ्री, इसमें हम प्लस माइनस बी कर देंगे तो इसका vertex प्राप्त हो जाएगा, और थ्री में ही इसी के ऑर्डिनेट में थ्री में ही प्लस माइनस बी कर देंगे तो इसका focus प्राप्त हो जाएगा। तो अब आप ये समझ गए होंगे कि कहाँ से मैंने ये क्वांटिटी लिखी है, वो आप इस फिगर से थोड़ा सा दिमाग लगाएंगे तो सब कुछ क्लियर हो जाएगा। अब हम यहाँ पे b की वैल्यू रख देते हैं थ्री, एक बार ये देखिए सिक्स आ जाएगा, एक बार जीरो आ जाएगा, तो टू को सिक्स के साथ ले लिया और टू को जीरो के साथ ले लिया, तो हमको ये दो vertex प्राप्त हो जाएंगे। अब इसमें भी देखिए यहाँ पे ये तो आप समझ ही गए हैं, बी ई की वैल्यू बी देखिए थ्री है, ई फाइव बाई थ्री है, कैंसिल कर दिया तो थ्री प्लस फाइव एट आ गया, तो टू कॉमा एट और three minus five minus two आ गया तो टू कॉमा माइनस टू। इस तरीके से दो focus प्राप्त हो जाएंगे। अब आते हैं हम ट्रांसवर्स एक्सेस और कॉन्जुगेट एक्सेस। तो ट्रांसवर्स एक्सेस और कॉन्जुगेट एक्सेस, इसके लिए मैंने बताया था कि आप यहाँ पे जो centre की वर्किंग करेंगे इसमें आपको x इक्वल टू टू और y इक्वल टू थ्री ये दो रिजल्ट प्राप्त हुए हैं, तो इन्हीं से हमको ट्रांसवर्स एक्सेस और कॉन्जुगेट एक्सेस की इक्वेशन मिलनी है। अब लेकिन इसमें कौन सी ट्रांसवर्स की होगी और कौन सी कॉन्जुगेट की होगी, तो उसके लिए आप इसमें यहाँ पे दिमाग लगाइए कि ये देखिए इसका ट्रांसवर्स एक्सेस है वाई एक्सेस, इसकी इक्वेशन जो है वो x इक्वल टू जीरो होती है, और इतना यहाँ से यहाँ हम मान लेते हैं ये जो है वो हमारा कॉन्जुगेट एक्सेस है, इसकी इक्वेशन जो है वो y इक्वल टू जीरो होगी। तो यहाँ पर transverse axis x equal to zero है, तो जो भी यहाँ पे x इक्वल टू समथिंग कुछ नंबर प्राप्त हुआ होगा वही ट्रांसवर्स एक्सेस की इक्वेशन हो जाएगी, क्योंकि इसी के पैरेलल होगा ट्रांसवर्स एक्सेस। तो ये x equal to two transverse axis की इक्वेशन हो गई और y इक्वल टू थ्री फिर दूसरी वाली जो है वो कॉन्जुगेट एक्सेस की इक्वेशन हो जाएगी। तो इस तरीके से ये हम ट्रांसवर्स एक्सेस और कॉन्जुगेट एक्सेस प्राप्त कर लेंगे। अब हम आते हैं Directrix पे। तो Directrix विशेष ध्यान दीजिए कि जैसे ये Directrix है इसकी कुछ इस तरीके की, ये जो है वो इस कॉन्जुगेट एक्सेस के पैरेलल है। तो कॉन्जुगेट एक्सेस की इक्वेशन y इक्वल टू जीरो है, इसके पैरेलल अगर कोई लाइन है तो ये y इक्वल टू के होगी। तो यहां पर अब k क्या होगा, तो इसमें देखिए ये x की इक्वेशन y equal to b by e होती है, जबकि इसकी y equal to zero है तो जीरो में b by e add हो गया। तो यहाँ पर लेकिन इसके कॉन्जुगेट एक्सिस की इक्वेशन y equal to three है तो थ्री में b by e add हो जाएगा और एक इस नीचे वाली Directrix के लिए सब्ट्रैक्ट हो जाएगा, तो y equal to three plus minus b upon e आ जाएगा। अब इसमें b और e की वैल्यू रख के आप सॉल्व कर लेंगे तो Directrix की इक्वेशन प्राप्त हो जाएगी। तो इस तरीके से थोड़ी सी चेंजिंग होके यहाँ पर जो इस hyperbola की वर्किंग थी वही लगभग इस hyperbola की वर्किंग है। तो इस पूरे यहाँ पे लेक्चर में आप ये समझ चुके होंगे कि इन दोनों ही तरीके की hyperbola की ये सारी क्वांटिटीज हम कैसे शॉर्ट ट्रिक से प्राप्त कर सकते हैं। अगर आप इसकी प्रैक्टिस कर लेंगे तो मैं आपको बिल्कुल कॉन्फिडेंस से ये बात कहता हूं कि आप 30, 35, 40 सेकंड के अंदर ये सारी क्वांटिटीज जो है वो निकाल लेंगे। अब स्टूडेंट्स, मैं आज के लेक्चर को यहीं पर समाप्त करता हूं। अगर आपको लेक्चर पसंद आया हो तो इसको लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और कमेंट जरूर करिए। मुझे बताइए कि आपको ये कैसा लगा। Thank you.